बोचपुरी सुपरस्टार्स के बीच करोना वाइरस का कितना खौफ है चलिए आपको बताते हैं वैसे तो जो रितेश पाणने ने हुली महत्सों की पार्टी रखी थी तब पवन सिंग से पूछा गया करोना वाइरस को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे तब पवन सिंग ने ये जवाब दिया कि भोचपुरी में हर एक चीज का मतलब बड़ा ही मजाक्या धंग से लिया जाता है जैसे करोना ये सब बातों को पवन सिंग ने तो उस वक्त हस खेल कर ताल दिया लेकिन अब ये समस्या गंभीर हो चुकी है क्या आपको पता है कि भोचपुरी में कई ऐसी फिल्में हैं जिनकी आउड़ोर शुटिंग को रोग दिया गया है जी हाँ आउड़ोर शुटिंग नहीं की जा रही है फिल्मों की जितनी भी शुटिंग है वो इंडोर ही की जा रही है मुंबई से बाहर जादा तर फिल्मों की शूटिंग नहीं की जारी है जो जहां शूटिंग कर रहा है वो वही शूटिंग कर रहा है जैसे कि अलहाबाद में अभी मंटुआ के नानी की शूटिंग हो रही है जो कि फिल्म खेसारी लाल यादो की है तो उसकी शूटिंग वही हो रही है लेकिन और किसी भी फिल्म की बाहर आउडोर शूटिंग नहीं हो रही है फिलहाल करोना वाइरस के लिए 31 मार्च तक सरकार ने रेड अलर्ट जारी किया है दिल्ली के स्कूलों तक में भी 30 मार्च तक की छुट्टी घोसित कर दी गई है साथ ही साथ मुंबई के भी कई स्कूलों में भी यही किया गया है लेकिन एक बात और आपको बता दे कि करोना वाइरस से पीड़ी द्व्यक्तियों की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है इसे लेकर अब भोजपुरिया जो एक साथ ही अपने मुझे उपर मास्क लगाएं हैंड वॉश करें और हैंड सेंसिटाइजर रखें अपने पास इन सब की भी बाते बता रहे हैं साथी साथ भोजपुरी जगत के साथ साथ बॉली गुड हो या फिर राजनितिक जगत की हस्तियां हो सभी करोना वाइरस से बचन रहे हैं तो मुझे मास्क या फिर रुमाल अपने साथ कैरी करें खासी और छीक आने पर रुमाल मुझे रखें और हैंसे अपने साथ हमेशा रखें जहां पर आप हाथ नहीं धो पाते हैं वहां पर इसे अप्लाई कीजिए सर्दी जुखाम अगर हो तो तुरन दवाय तो अपने नियरिस्ट जो भी हॉस्पिटल है डॉक्टर है उन्हें संपर्ख करना ना पुलिए बी सेफ फ्रम करोना वाइरस